हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। आधार कार्ड एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसका इस्तेमाल हम किसी न किसी रूप में करते हैं, चाहे हमें बैंक अकाउंट ओपन करना हो या फिर किसी सरकारी योजना का लाभ लेना हो या फिर अन्य किसी तरीके का काम हो जहाँ पे आधार कार्ड की हमें जरूरत पड़ जाती है। आधार कार्ड को UIDAI की तरफ से जारी किया जाता है। हमारे आधार कार्ड में हमारा एक बारह डिजिट का आधार नंबर भी प्रिंट रहता है। साथ ही हमारे आधार कार्ड में जितना भी हमारा डेटा होता है, जैसे कि नेम, डेट ऑफ बर्थ, साथ ही हमारा एड्रेस, ये सभी चीजें हमारे आधार कार्ड में सुरक्षित रहती हैं। किसी भी सरकारी या गैर सरकारी काम के लिए हम कई बार अपने आधार कार्ड का यूज करते हैं, उसकी फोटोकॉपी वहां पे हम प्रोवाइड करवाते हैं। ऐसे में हमारे आधार कार्ड के मिसयूज की जो आशंका है वो यहाँ पे बढ़ जाती है। इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए UIDAI की तरफ से मास्क आधार कार्ड को लॉन्च किया गया है, जिसे आप UIDAI के पोर्टल पे जाके बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको मास्क आधार कार्ड डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। साथ ही आपको बताऊंगा कि मास्क आधार कार्ड का यूज आप कहां-कहां पे कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे दबा के सेट कर दीजिए ताकि सभी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से आप इस मास्क आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं।
Mask aadhaar card download करने से पहले सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आखिर मास्क आधार कार्ड होता क्या है। तो देखिए, जैसा कि हमारा नॉर्मल आधार कार्ड होता है, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे मास्क आधार कार्ड दिखाई देता है। दोनों में सिर्फ एक डिफरेंस होता है, जैसे कि जो भी हमारा नॉर्मल आधार कार्ड होगा उसमें जो हमारा आधार नंबर होता है उसके बारह के बारह डिजिट वहाँ पे हम आसानी से रीड कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा मास्क आधार कार्ड होता है उसमें अपने आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट ही हमें देखने को मिलते हैं। तो सिक्योरिटी इशू की वजह से, ताकि आपके आधार कार्ड का कहीं पे मिसयूज़ ना हो सके, तो गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे ऑप्शनल कहा गया है कि आप भी अपने मास्क आधार कार्ड को डाउनलोड करके उसका इस्तेमाल कहीं पे भी कर सकते हैं, ताकि आपके आधार कार्ड के मिसयूज़ की आशंका है वो काफ़ी हद तक यहाँ पे कम हो जाती है, क्योंकि इसमें सिर्फ आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट ही देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अपने मास्क आधार कार्ड को डाउनलोड किस तरीके से करना है। अपने मास्क आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप UIDAI का जो ऑफिशियल पोर्टल है उस पर आप एंटर कर जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करवा दूंगा। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे होम पेज पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको फर्स्ट नंबर पे देखने को मिल जाएगा गेट आधार। गेट आधार का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ और ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। आप सिंपली यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे डाउनलोड आधार के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज पे एंटर कर जाएंगे। आपके सामने लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और फर्स्ट नंबर पे आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। अब इसी पेज पे आप अपने नॉर्मल आधार कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं और इसी पेज पे आप अपने मास्क आधार कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। किस तरीके से आप यहाँ पे डाउनलोड करेंगे, तो देखिए यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आप चाहे तो आधार नंबर के थ्रू download कर सकते हैं। अगर आपके पास एनरोलमेंट आईडी है तो उस पर क्लिक करके यहाँ पे आप एनरोलमेंट आईडी एंटर करके उस तरीके से भी download कर सकते हैं, या फिर वर्चुअल आईडी के थ्रू भी यहाँ पे आप download कर सकते हैं। तो सबसे सिंपल तरीका है आधार नंबर। आधार नंबर आपके पास अवेलेबल है। यहाँ पे आप फर्स्ट नंबर पे आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ पे इस कॉलम में एंटर करेंगे। ये जो कैप्चा कोड दिया गया है उसे एंटर करेंगे और यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद जो भी आपके aadhaar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। आपको यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देना है। लेकिन ओटीपी एंटर करने से पहले एक चीज़ का यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा, do you want a mask Aadhaar, इस पर आपको टिक लगा देना है। सिंपली आप इस तरीके से यहाँ पे इस पर टिक लगा देंगे। उसके बाद आप ओटीपी एंटर करेंगे और यहाँ पे वेरीफाई एंड download के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका mask aadhaar card यहाँ पे download हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप टिक नहीं लगाते हैं, सीधा ओटीपी एंटर करके वेरीफाई एंड download के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो जो भी आपका नॉर्मल aadhaar card होगा वो यहाँ पे download होगा, mask aadhaar card यहाँ पे download नहीं होगा। और अगर आप यहाँ पे टिक लगा के उसके बाद ओटीपी एंटर करेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका aadhaar card download होगा वो आपका mask aadhaar card होगा। उसमें आपके aadhaar card के जो लास्ट के फोर डिजिट हैं वो ही वहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो आपको यहाँ पे टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद ओटीपी एंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई एंड download के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपका aadhaar card वहाँ पे download हो जाएगा, जो कि आपका mask aadhaar card होगा। उसके बाद आप अपने aadhaar card की जो पीडीएफ फाइल है उसे आप ओपन करेंगे। वहाँ पे आपसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा। पासवर्ड में जो भी आपका नेम होगा उसके शुरुआत के फोर अल्फ़ाबेट आप एंटर करेंगे और उसके साथ में जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी उसका जो भी ईयर होगा उस ईयर को आप अल्फ़ाबेट के साथ में एंटर करेंगे और ओके पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप वहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे आपके aadhaar card की फाइल वहाँ पे ओपन हो जाएगी। वहाँ पे आप अपने mask aadhaar card में देख सकते हैं, आपको सिर्फ आपके आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट ही वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपको कहाँ पे mask aadhaar card यूज़ करना चाहिए और कहाँ पे आपको अपने नॉर्मल aadhaar card को यूज़ करना चाहिए। तो देखिए, अगर आप किसी सरकारी काम के लिए अपने aadhaar card को देना चाहते हैं तो नॉर्मल aadhaar card का यूज़ आप कर सकते हैं। और अगर आप किसी प्राइवेट जगह पे अपने aadhaar card को देना चाहते हैं, जैसे कि होटल बुकिंग के लिए या फिर मॉल में या फिर अन्य किसी प्राइवेट काम के लिए देना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप mask aadhaar card का यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके जो aadhaar card के मिसयूज़ की आशंका है वो काफ़ी हद तक यहाँ पे कम हो जाती है। गवर्नमेंट की तरफ से, UIDAI की तरफ से भी यही कहा गया है कि आप अपने mask aadhaar card का यूज़ कीजिए। जहाँ पे आप किसी प्राइवेट जगह पे अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आप mask aadhaar card का यूज़ कीजिए। काफ़ी जगह पे आपको मिसगाइड किया गया है कि आपको सिर्फ mask aadhaar card ही यूज़ करना है, पुराने वाले aadhaar card का आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, पुराने वाले aadhaar card नहीं चलेंगे, ऐसा काफ़ी जगह पे आपको मिसगाइड किया गया है। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई भी ऑर्डर नहीं है कि पुराने वाले aadhaar card नहीं चलेंगे, सिर्फ mask aadhaar card चलेंगे। ऐसा कोई भी ऑर्डर कहीं पर भी पास नहीं किया गया है। जहाँ पे सरकारी काम हो वहाँ पे आप अपने नॉर्मल aadhaar card का यूज़ कीजिए और किसी प्राइवेट जगह पे अगर आप अपने aadhaar card का यूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप mask aadhaar card का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से बड़ी आसानी से आप UIDAI के पोर्टल के थ्रू अपने mask aadhaar card को download कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी डाउट है, कोई क्वेश्चन है या कोई सजेशन है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर कीजिए। साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपसे मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक और एक नई जानकारी के साथ।